Hello dear CA Inter student, कैसा था आपका अकाउंट्स का पेपर? कैसा भी था, हो गया ना ख़त्म, अब उसके बारे में ज़्यादा मत सोचो। आपका पेपर अच्छा गया, वेरी गुड, लेकिन अगर ख़राब गया है तो ज़्यादा अफसोस मत करो, उस पर टाइम वेस्ट करने मत बैठो, आगे की सोचो। ये तो बिल्कुल भी मत सोचना कि यार मेरा पेपर तो बहुत ख़राब गया है, आगे के पेपर्स देके क्या फ़ायदा होने वाला है, अकाउंट्स ही क्लियर नहीं हुआ तो पूरा ग्रुप दे के बाकी के पेपर्स क्यों दूँ, ये तो बिल्कुल भी मत सोचना। मैंने बहुत सारे केसेस देखे हैं जहाँ पर अकाउंट्स का पेपर ख़राब गया है तो ये बोल के उन्होंने बाकी के पेपर्स नहीं दिए और अकाउंट्स में ही पास हो गए। क्यों सोचना है, अभी हो गया ना वो पेपर, लॉ की तैयारी करो। अच्छा, अब वन एंड हाफ डे पड़ा है आपके पास में, तो कैसे आप पढ़ोगे? लॉ में you will revise in the reverse order. तो जो लास्ट के चैप्टर्स और कंपनीज एक्ट से ही स्टार्ट करना, जो लास्ट के चैप्टर्स हैं वो आपको पहले करने हैं। तो you will start with audit and auditors, accounts of company, dividend, management and administration, ऐसे चैप्टर्स आपको करने हैं। अगर आपको लगता है कि नहीं आज बहुत थक गए हैं या फिर you know accounts का पेपर आपको बहुत you you are feeling very tired, तो आप ऐसा कर सकते हो कि कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आज कर लो और फिर कंपनीज एक्ट के थोड़े से यूनिट्स आज करके रख लेना, लेकिन कल दोपहर तक आपको इंश्योर करना है कि आपके जो लास्ट वाले कंपनीज एक्ट के यूनिट्स हैं वो सारे करके हो जाएं, ठीक है। तो वो लास्ट मिनट तक मत छोड़ना। लास्ट में आप कर सकते हो general clauses act, interpretation of statutes, क्योंकि वो जितना exam के पहले करोगे उतना वो फ्रेश रहेगा। यस, तो इस तरीके से आपको करना है। आपने क्वेश्चंस कुछ मार्क करके रखे होंगे कि one day before the exam हमको ये पढ़ना है, सिर्फ उन क्वेश्चंस को करो, नया तो कुछ भी मत पढ़ना अभी। सेक्शन नंबर्स अब लास्ट मिनट पे याद करके क्या फ़ायदा, जो आपने पहले याद कर लिए थे या अगर आपने लिस्ट बनाई है तो उनको गो थ्रू करो, वो सेक्शन नंबर्स लिखो। मैं बोलती हूँ कि सेक्शन नंबर्स नहीं लिखोगे तो भी चलेगा, क्योंकि स्टूडेंट्स है ना उसको लेके बहुत स्ट्रेस में चले जाते हैं, फिर वो कंटेंट छोड़ देते हैं। लेकिन अगर आपने सेक्शन नंबर्स पढ़े हैं तो उन्हें अच्छे से रिवाइज करो और ज़रूर लिख के आना exam में, because section numbers पे मार्क्स डिपेंड करते हैं। मैंने देखा है कि स्टूडेंट्स जो सेक्शन नंबर्स लिखते हैं उनके मार्क्स बेटर होते हैं than those who don't write section numbers. Format तो आपको ऑलरेडी पता है कि कैसे लिखना चाहिए, थ्योरी कैसे आंसर करनी है, केस बेस्ड क्वेश्चन जो है वो आप पहले लिखोगे, provisions, facts of the case, analysis, conclusion, जो फाउंडेशन में आपने फॉर्मेट फॉलो किया था वही आपको फॉलो करना है। पूरा पेपर कंप्लीट करके आना, एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना है आपको उसमें से। Attempt hundred marks paper. Generally MCQ के लिए स्टूडेंट्स बोलते हैं कि अराउंड थर्टी टू फोर्टी मिनट्स लग ही जाता है, तो अगर आपके फोर्टी मिनट्स में एमसीक्यू हो रहे हैं तो आपका पेपर आराम से कंप्लीट हो जाएगा। थ्योरी के लिए उतना टाइम बाद में सफिशिएंट है। जो प्री रीडिंग का टाइम है उसको अच्छे से यूटिलाइज करना, फिफ्टीन मिनट्स जो आपको मिलते हैं उसमें से प्लान कर लेना कि मुझे कौन सा क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट करना है। टेंशन तो आपको लास्ट मिनट तक होने ही वाली है, तो ये तो ये तो आप समझ लो कि ये सीए की जर्नी का ही एक पार्ट है, ये आपके exam का ही एक पार्ट है।
आपको one minute before the exam तक यही लगने वाला है कि मुझे कुछ याद नहीं आएगा, I will not be able to write, मुझे कुछ याद ही नहीं आ रहा है, मुझ-, मैं लास्ट मिनट पे बहुत पैनिक हो रहा हूँ, ये तो आपको लगने ही वाला है। So just deal with it, ignore it, या फिर जस्ट वो, वो उसको बैक ऑफ द माइंड में रखो और बोलो हाँ सोचता हूँ उसके बारे में, पहले मैं ये पढ़ लूँ, सोचता हूँ पहले मैं ये पढ़ लूँ, उसको अवॉइड करने की कोशिश करो, लेकिन उसके बारे में बहुत ज़्यादा मत सोचना। टेंशन होना बहुत ही नॉर्मल है, उसके साथ ही आपको exam देना है, ठीक है। तो ये सारे टिप्स थे मेरी तरफ से, एंड जैसा भी हो पेपर, खुशी-खुशी घर पे आना और नेक्स्ट पेपर की तैयारी करना। आपका पेपर कैसा था ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताना, and I will do a review video immediately after you come back from your paper, तो तभी भी हम मिलेंगे। ऑल द बेस्ट स्टूडेंट्स, अच्छे से पढ़ना, जो भी आपने सोचा है वो सारा कुछ रिवाइज करके जाना, and all the very best for tomorrow's paper.